अस्सलाम वालेकुम। अगर आपको Meethey Chawal खाने हैं और खिले खिले बनकर नहीं तैयार होते हैं तो ये वाली रेसिपी ट्राई कीजिए। Zarda Rice आपके एकदम परफेक्ट बन जाएंगे। तो चलिए फिर इसे बना लेते हैं। अब सबसे पहले हम करेंगे चावलों को बॉईल। तो उसके लिए मैंने एक से डेढ़ लीटर जितने पानी को गर्म करने रख दिया था। अब इसके अंदर जाएगा जर्दे का कलर आधा टीस्पून जितना, तो रेड वाले फूड कलर का मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। दो हरी इलायची ऐड करना है। अब जैसे ही हल्का सा पानी में बॉईल आ जाए तब आपने इसके अंदर चावलों को ऐड करना है। तो मैं यहाँ पर दो कप जितना बासमती राइस का इस्तेमाल कर रही हूँ। धोकर मैंने 10 से 15 मिनट बासमती चावल को छोड़ दिया था भिगोने के लिए। अब आ जाती है जर्दे के चावलों को किस तरीके से और कितना देर बॉईल करना चाहिए। अक्सर लोग ये गलती करते हैं कि इसे बिरयानी जैसा बॉईल कर लेते हैं, यानी एक कनी जो है ना वो छोड़ देते हैं, एक कसर बाकी रहती है उतना इसे पकाते हैं। इसे पूरी तरीके से बना लीजिए, यानी हंड्रेड परसेंट आपने चावलों को गला लेना है, बिरयानी जैसा बॉईल नहीं करना है। तो देखिए यहाँ पर ना मैं इसे हल्का सा प्रेस करूँगी, बहुत अच्छे से ये पक जाए, मुझे लगे कि एक भी कनी बाकी नहीं रही, तब मैं इसे छान लूँगी। अब हम चावलों के अंदर अगर शुगर ऐड करेंगे तो वो सख्त नहीं होंगे। चलिए अब इसे बना लेते हैं। इसके लिए आपने लेना है आधा कप घी का। तो इसके अंदर से मैं एक टेबलस्पून घी को पैन में ऐड करूँगी और कुछ ड्राई फ्रूट आपने लेना है, बादाम, काजू और ये है नारियल। अब आपको जितना लेना है आप ले सकते हैं। हल्का सा इस पर कलर आ जाए आपने इसे निकाल कर साइड पर रख देना है। अब उसी पैन में जितना भी घी है वो आपने सारा ऐड कर देना है। अब घी के अंदर पाँच लौंग और पाँच इलायची ऐड करनी है। इसके अंदर जाएगी एक कप शुगर और चार से पाँच टेबलस्पून जितना पानी ऐड कर दीजिए। अब आपने शुगर को इसके साथ मिक्स करना है, यानी घी के साथ मिक्स करना है। हल्की सी शुगर मिक्स हो जाएगी तब आपने ये Zarda Rice को इसके ऊपर इस तरीके से ऐड कर देना है और हल्के हाथों से ना ऐसे फैला देना है। एक से दो मिनट इसी तरीके से छोड़ दीजिए और फिर एक से दो मिनट में आप देखोगे ना चाशनी पककर ऊपर आ जाएगी। तब फ्लेम को हाई करके थोड़ी सी चाशनी को आपने खुश्क कर लेना है और फिर से फैला देना है। इसके ऊपर ना आपने ड्राई फ्रूट ऐड करने हैं, थोड़े से मैं ऊपर से ऐड करूँगी इसीलिए मैं बचा कर रख लूँगी। अब ये है जायफल, जो कि इसके ऊपर ना ऐसे आपने कद्दूकस करके ऐड करना है। इससे भी बहुत अच्छी खुशबू आती है और फ्लेवर भी। केवड़ा एसेंस वन टीस्पून जितना इसके ऊपर ऐड कर देना है। ढककर पाँच मिनट के लिए इसे दम पर स्लो फ्लेम पर छोड़ दूँगी। और ये देखिए खुशबूदार खिले खिले से आपके Zarda Rice बनकर तैयार हो चुके हैं।
और एक से दो मिनट बाद मैं इसे सर्व करूँगी। तो ये देखिए जी, बहुत ज़बरदस्त से हमारे खुशबूदार ज़रदा चावल बनकर तैयार हो चुके हैं। जैसे शादियों वाले होते हैं ना, उसी तरीके से एक एक दाना देखिए एकदम खिला खिला बनकर तैयार हो चुका है। बहुत आसान और सिंपल सी रेसिपी है। ऊपर से थोड़े से ड्राई फ्रूट ऐड कर दीजिए। बहुत मज़ेदार सी ये रेसिपी है, बनाइए, अपने घर वालों के साथ इंजॉय कीजिए। अल्लाह हाफिज़।